Ha To Mere Pyaare Dosto, मैं अश्वनी आपका स्वागत करता हूँ मेरे इस नए ब्लॉग पे। मैंने एक helmet खरीदा है वेगा का, तो इस वीडियो में उसी का unboxing करने वाला हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि उसमें क्या क्या है और उसके साथ मैंने क्या क्या और ख़रीदा है जिसको मैं अपने मोटो ब्लॉगिंग में यूज करूँगा। तो चलिए पहले खरीद के आते हैं।
ये रहा अपना शॉप जहाँ से मैं helmet लेने वाला हूँ। तो हम एंट्री मार रहे हैं यहाँ पे और ये हैं साहब, हेलो। अभी आप लोग ये देख सकते हैं आप लोग helmet, तो अभी इसमें से मुझे कोई पसंद करना पड़ेगा। और यहाँ पे जैकेट भी है, जैकेट यहाँ से आप भाड़े पे भी ले सकते हैं और ख़रीद भी सकते हैं। तो आप लोग यहाँ पे ज़रूर आइए, नाला सोपारा में ही है। और यहाँ पे एक्सॉर का है हेलमेट्स और हमारे साथ आए हैं ये पांडे जी। तो चलिए हम कुछ चेकिंग करते हैं कौन सा helmet मुझे जम रहा है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। अभी आप लोग देखिए, ये मैं लगाया हूँ ये वाला helmet, तो ये वाला मुझे बैठ रहा है अच्छे से, आप लोग देख सकते हैं ये कलर में है। सो पांडे जी कैसा है ये वाला helmet? तो ये फाइनल हो रहा है, इसको हम पैक कराते हैं और बाकी का डिटेल मैं आपको घर पे चल के दूंगा। इसको पैक कराते हैं।
तो helmet खरीद के हम आ चुके हैं, अब मैं जा रहा हूँ उसका unboxing करूँगा और आप लोगों को मैं दिखाने जा रहा हूँ कि उसमें क्या क्या है और मैंने क्या क्या लिया है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रहा वो आइटम जिसका हमें इंतज़ार था, तो चलिए इसको हम unboxing करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसका स्टिकर निकालता हूँ, खोलता हूँ, आप लोग देखिए इसमें क्या है। ये रहा अपना helmet जो कि मैं निकाल रहा हूँ और ये गत्ते को मैं साइड में कर देता हूँ जिसका हमें इंतज़ार था। आप लोग देखिए, वाह, ये रहा अपना helmet, आप लोग देख लीजिए। ये मैंने इसलिए लिया है कि इसका सबसे पहले तो ग्राफिक अच्छा है और दूसरी बात ये थोड़ा सस्ता पड़ गया अंडर बजट में, जो कि मेरा बजट था दो हज़ार से पच्चीस सौ रुपये। ये मैंने लिया ऑफलाइन मार्केट में, जो कि मुझे पड़ा है तेईस सौ का। ऑनलाइन आप लोग लेंगे तो ये करीब आप लोगों को अट्ठारह उन्नीस सौ दो हज़ार के आसपास पड़ जाएगा। लेकिन मैंने गया ऑफलाइन में देखा, उसको मैंने चेक करके लिया कि मुझे बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। तो आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। ओवरऑल इसका कंडीशन जो है देखने में बहुत अच्छा लग रहा है, सबसे पहली बात तो। बाकी बात करें तो इसका जो वाइज़र है वो गोल्डन वाइज़र है, जो कि दिन में भी अच्छा लगेगा और रात को तो अच्छा लगेगा ही। तो आप लोग को मैं दिखा दूंगा ये भी इसका स्टिकर निकाल के कि इसका वाइज़र कैसा है। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि इसके पीछे जो ये स्पॉइलर लगा ये बहुत ही अच्छा लग रहा है इसके साथ, और ये इस पर जो ग्राफिक बना है बनी का ये भी एक नंबर लग रहा है। और इसका पैडिंग जो है ये भी हम निकाल सकते हैं और इसको वॉश कर सकते हैं। अंदर का जो पैडिंग है आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छा बना हुआ है।
और इसका ये जो स्ट्रिप है ये भी काफ़ी अच्छा है, जल्दी से हम इसको लगा पाएंगे और जल्दी से निकाल पाएंगे, मतलब बहुत आसान है। देखिए आप लोग ऐसे करेंगे तो इसको आप बस उठा दीजिए ऊपर से और नीचे से आप खींच देंगे तो अपने आप निकल जाएगा। देख लीजिए आप कितना आसान है। बाकी अब तो हम इसको यूज करेंगे तो बताएंगे। इसके ऊपर मैं अपना मोबाइल माउंट करूंगा जो मैं मोटो ब्लॉगिंग के टाइम यूज़ करूंगा, तो वो भी मैं आपको अगले वीडियो में दिखा दूंगा जब भी मैं इसको यूज़ करूंगा। तो बाकी बाहर से देखने में तो बहुत अच्छा है, मैं आपको इसे एक बार पहन के दिखा देता हूँ कैसा लग रहा है। आप लोग देखिए, खुद आप लोग देखिए कैसा लग रहा है सामने से, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। और मैं इसका वाइज़र खोलता हूँ, अभी आप लोग देखिए काफ़ी अच्छा इसको मैं पैक कर लिया है, मतलब मैं इसको हिलाऊंगा तब भी हिलेगा नहीं, मतलब मुंडी से बाहर नहीं निकलेगा। बाकी आप लोग देख लीजिए पीछे से सब कुछ अच्छा है, आप लोग देख सकते हैं इसको। और वाइज़र भी काफ़ी अच्छा है, देख लीजिए आप लोग। तो ज़्यादा बात ना करते हुए मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे हवा जाने के लिए दो बटन है जिसको हम ओपन कर देंगे तो सर पे हवा जाएगा। और ये मुंह के सामने जो है यहाँ पे भी एक बना हुआ है हवा जाने के लिए, जो कि सामने से चलते टाइम में हवा अंदर पास होगा और ताकि ये वाइज़र के अंदर स्मोक ना हो। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो बना हुआ है, यहाँ से हवा अंदर जाएगा, यहाँ से हवा बाहर निकलेगा। तो ये सब फीचर के साथ ये काफ़ी अच्छा पड़ा बजट में, जो मैंने ये सब देख के लिया। इसमें आप देखिए यहाँ पे I S I certified और डी ओ टी सर्टिफाइड भी है, जो कि हमारे लिए बहुत अच्छा है। इससे मतलब कि ये गिरने पे भी हमको समझो कि सपोर्ट तो देगा, इतना तो उम्मीद है। बाकी जो है सब कुछ सही है। तो चलिए मैं इसका सबसे अच्छा फील वाला काम करने जा रहा हूँ, जो कि मैं इसका स्टिकर निकाल रहा हूँ वाइजर से। तो चलिए ये चीज़ देखते हैं। इसको हम यहाँ से जो है खींच के निकालेंगे बहुत ही आराम से। ये देखिए आप लोग, एक नंबर लग रहा है निकालते टाइम में। वाह, ये देखिए आप, ये कितना अच्छा लग रहा है इधर से एकदम निकालने के बाद। तो आप लोग देख लीजिए ओवरऑल ये helmet बहुत अच्छा है। बाकी मैं इसको यूज करूंगा तो आपको सब कुछ बताऊंगा कि मतलब हवा कैसा जा रहा है, बात करने में कैसा है, और सामने से इसका मैं रील्स भी डालूंगा जो आप लोग मेरे Instagram पे देख सकते हैं। तो चलिए इसके साथ मैं और क्या क्या लाया हूँ उसको भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ज़्यादा इंतजार नहीं करवाना है मुझे क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ अभी मैं और क्या लाया हूँ। तो इसके साथ मैंने एक Handgloves भी लिया जो कि राइडिंग में बहुत ज़रूरी है, जिससे हमारा हाथ जो है सेफ रहता है। मैंने एक ऑनलाइन भी बुक किया था प्रो बाइकर का, तो उसमें क्या है प्रॉब्लम ये है कि साइज है ना, साइज मैच नहीं हो पाएगा। तो आप मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग जो है ऑफलाइन मार्केट से ही लें, तभी आपको ज़्यादा बेटर पड़ेगा। तो मैं जो है यामाहा कंपनी का लेके आया हूँ, ये मुझे पड़ा है साढ़े तीन सौ का, जो कि नाला सोपारा के वसई मधुबन में मिलेगा।
बाकी और जगह पे मिल सकता है, बट मैंने जो लिया पे साढ़े तीन सौ का लिया ऑफलाइन मार्केट में, जो ये मुझे काफ़ी अच्छे से बैठ रहा है हाथ है मेरे। मैं इसको आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ, आप लोग देखिए। ये एक्सल साइज है जो कि मेरे हाथों में अच्छे से बैठ गया है। और जो मैं प्रो बाइकर का लिया था वो मुझे छोटा पड़ गया, बट अभी क्या करें, उसके लिए मैं फिर से कहाँ रिफंड करूँगा, तो मैंने जाके दूसरा लिया। आप लोग देख सकते हैं। ये जो है मुझे बचाएगा, कभी मान लीजिए सामने से लग गया तो ये काफ़ी ठोस है, तो सेफ्टी के लिए मैंने ले लिया है। इसको यूज भी करना है बाइक चलाते टाइम में। तो अभी इसके बाद जो भी मेरा वीडियो आएगा वो मेरे helmet और ग्लव्स के साथ में आएगा। और मैं एक और इन्वेस्टमेंट करने वाला हूँ नी गार्ड के लिए, तो आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो बहुत जल्दी हो जाएगा। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मेरे वीडियोस को शेयर भी कीजिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है। दूसरा, मैंने अपने helmet के लिए एक स्पाइक लिया है जो कि ऑनलाइन से मैंने लिया, ये सस्ते मुझे पड़ गया, ऑफलाइन में थोड़ा महंगा था। तो ये मेरे helmet के ऊपर है, जो कि आप लोग देख सकते हैं, आप लोग देखे भी होंगे, ये helmet पे ऐसे लगता है। तो इसको मैं helmet के ऊपर लगाऊंगा तो थोड़ा सा मुझे अच्छा लगेगा, अच्छा लग रहा था इसलिए स्टाइलिश के लिए। तो इसको मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। इसको मैं अपने helmet पर लगाऊंगा, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कैसे लगाऊंगा। ये मेरा helmet है, इस पर मैं ऐसे लगाऊंगा तो ये थोड़ा सा स्टाइलिश लगेगा, जिसको लगा के वीडियो बनाने में मुझे काफ़ी अच्छा फील होगा। तो इसको लगा के मैं आपको लोगों को दिखा दूंगा। और ज़्यादा बात ना करते हुए मैं चलता हूँ जल्दी से इसका एक सिनेमेटिक व्यू बना के आपको दिखा देता हूँ स्पाइक के साथ में। और आप लोग कमेंट में बताइएगा कि ये वीडियो कैसा लगा, और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो बाकी के जो वीडियोस हैं इसके ऊपर मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगा कि मोटो ब्लॉगिंग के टाइम में इसमें आवाज़ कितना अंदर जा रहा है या फिर आवाज़ कैसा आ रहा है, तो उसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा मेरे नए वीडियो के लिए। तब तक के लिए इस वीडियो को आप लोग एंजॉय करिए और शेयर करिए, सब्सक्राइबर करिए। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में।